तो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Winners Education Point पर। आज हम चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश में प्रमुख कृषि कार्यक्रमों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको वीडियो की फ्री पीडीएफ प्रदान की जाती है। साथ ही साथ अन्य महत्वपूर्ण कंटेंट भी हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको उपलब्ध कराया जाता है। दोस्तों 2020 की मुख्य परीक्षा या 2019 की मुख्य परीक्षा दोनों में ही आप अपनी सफलता को सुनिश्चित करने के लिए आप हमारे नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। हमारे नोट्स परचेज़ करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आप Instamojo की लिंक पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं और हमारे नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप वहां जाकर भी हमारे नोट्स के संबंध में इंक्वायरी कर सकते हैं, हमारे नोट्स की डेमो पीडीएफ देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम चर्चा करते हैं हमारे पहले प्रश्न पर, जो कि है मध्य प्रदेश में कृषि कार्यक्रम। तो मध्य प्रदेश में कृषि महत्वपूर्ण योगदान देती है और कृषि विकास के प्रमुख महत्वपूर्ण कार्यक्रम निम्नलिखित हैं। दोस्तों, यहाँ कुछ डेटा की चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश की लगभग फिफ्टी सिक्सटी फाइव परसेंट प्लस आबादी जो है वह कृषि कार्यों से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपना रोजगार सृजन करती है। तो आप इसे भी इंट्रो में शामिल कर सकते हैं। इसीलिए मध्य प्रदेश में कृषि कार्यक्रमों का लागू किया जाना अत्यंत ही आवश्यक है। अब हमारे जो प्रमुख कृषि कार्यक्रम हैं हम उन पर एक नज़र डालते हैं। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, यह हालांकि केंद्र सरकार की प्रायोजित योजना है, परंतु यह भारत के सभी राज्यों में लागू की गई है और मध्य प्रदेश भी इसमें शामिल है। तो इसका जो प्रारंभ है वह 2016 में किया गया था। इसका उद्देश्य है किसानों पर ऋण के बोझ को कम करने एवं खराब मौसम में फसलों की रक्षा हेतु यह एक बीमा योजना है। इसमें खरीफ की फसल के लिए दो प्रतिशत का बी, बी, प्रीमियम दिया जाता है, रबी की फसल के लिए वन पॉइंट फाइव परसेंट का प्रीमियम दिया जाता है और इसके पश्चात बागवानी फसलों के लिए फाइव परसेंट का प्रीमियम उपलब्ध कराया जाता है। दोस्तों, इस प्रकार से यह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। यह तीन नंबर में भी आपके काम आ सकती है। तीन नंबर में यदि आपसे यह पर्टिकुलर पूछी जाती है तो आप यहाँ पर इसका प्रारंभ लिख सकते हैं कि यह 2016 में प्रारंभ की गई थी। इसके उद्देश्य के अंतर्गत आप लिख सकते हैं किसानों पर ऋण के बोझ को कम करने एवं खराब मौसम में फसलों की रक्षा हेतु यह एक बीमा योजना है। उसके पश्चात आप किस फसल के लिए कितना प्रीमियम इसके अंतर्गत दिया गया है तो वह भी लिख सकते हैं कि दो प्रतिशत प्रीमियम जो है वह खरीफ की फसल के लिए दिया जाता है, रबी की फसल के लिए वन पॉइंट फाइव परसेंट प्रीमियम दिया जाता है और बागवानी फसलों के लिए पाँच प्रतिशत का प्रीमियम दिया जाता है। तो इस प्रकार से यह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। इसके पश्चात है बलराम ताल योजना। यह दोस्तों यह मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रायोजित योजना है। इसका प्रारंभ किया गया था 2007 में।
इसका जो प्रमुख उद्देश्य है वह है वर्षा के बह जाने वाले जल की अधिकतम मात्रा को खेतों में रोककर सिंचाई सुविधा का विकास करना। तो बलराम ताल जो योजना है इसके अंतर्गत जो वर्षा का जल होता है जो जो ऐसे ही बह जाता है तो उसे तालाबों के माध्यम से खेतों में रोककर सिंचाई सुविधा का विकास किया जाता है। यही बलराम ताल योजना है। दोस्तों, यहाँ हम जितने भी कृषि संबंधित योजनाएँ पढ़ रहे हैं यह आपको इंडिविजुअल थ्री मार्क में भी काम आ सकती हैं, सिक्स मार्क्स में तो काम आ ही सकती हैं, साथ ही साथ फिफ्टीन मार्क्स या इलेवन मार्क्स में भी आपको यह काम आ सकती हैं। तो दोस्तों, अति शीघ्र ही आप इन्हें तैयार कर लीजिए क्योंकि यह आपके लिए मुख्य परीक्षा में अत्यंत ही लाभकारी होने वाली हैं। इसके पश्चात है अन्नपूर्णा सूरज धारा योजना। तो जो अन्नपूर्णा सूरज धारा योजना है इसका जो प्रारंभ है वह किया गया था 2000 और 2001 के मध्य, 2000-2001 में इसका प्रारंभ किया गया था। इसके अंतर्गत प्रमुख प्रावधान क्या-क्या हैं? तो इसमें अनुसूचित जाति व जनजाति के कल्याण हेतु इनके धान बीज की अदला बदली एवं खाद्यान्न बदली के कार्यक्रम किए जाते हैं। तो जो अन्नपूर्णा सूरज धारा योजना है यह एमपी गवर्नमेंट द्वारा प्रायोजित योजना है और इसके अंतर्गत अनुसूचित जाति व जनजाति के कल्याण हेतु उन्हें उन्नत किस्म के बीज प्रदान किए जाते हैं, साथ ही साथ खाद्यान्न की गुणवत्ता सुनिश्चित की जाती है। तो इस प्रकार से हमारे नोट्स बनाए जाते हैं ताकि आपके एक ही प्रश्न के अंतर्गत बहुत सारे प्रश्न कवर हो सकें। और दोस्तों, प्रश्नोत्तर शैली में लिखने का मतलब यह होता है कि आपको अन्यत्र भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको कहीं से कंटेंट इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि हमने अपने नोट्स में एक नहीं, दो नहीं, अपितु पाँच से दस बुकों का कलेक्शन करके हमने अपने नोट्स प्रिपेयर किए हैं ताकि आपकी सुविधा के अनुसार आपको गुणवत्ता युक्त कंटेंट हम प्रदान कर सकें। तो दोस्तों, शीघ्र शीघ्र आप हमारे नोट्स परचेज कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दी गई है। अभी हमारे पास Hindi, ethics, social, geography, polity, economics आदि से संबंधित नोट्स अवेलेबल हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेकआउट कर सकते हैं Instamojo की लिंक पर। और दोस्तों, जब भी आप Instamojo की लिंक से हमारे नोट्स परचेज़ करते हैं तो कृपया कर अपना व्हाट्सएप नंबर ज़रूर डाल दें, उससे आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा और मुख्य परीक्षा से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण कंटेंट होगा तो वह आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से प्रदान किया जाता रहेगा। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। Winners Education Point के नाम से ही फेसबुक और इंस्टा पर भी हम अपनी सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए तत्पर हैं। तो दोस्तों, शीघ्र शीघ्र आप हमें फेसबुक और इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। आप हमें टेलीग्राम पर Winners Education Point के नाम से ही ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको वीडियो की फ्री पीडीएफ प्रदान की जाती है, साथ ही साथ अन्य महत्वपूर्ण कंटेंट भी हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराया जाता है। अब हम चर्चा करते हैं हमारे अगले कृषि कार्यक्रम पर, तो जो है कृषि कैबिनेट। तो इसका गठन किया गया था 2011 में। कृषि कैबिनेट का गठन किया गया था 2011 में। इसमें मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली कैबिनेट कृषि संबंधी विषय पर समग्र योजना तैयार करने से तैयार करती है तथा उससे जुड़े फैसलों को लेती है। तो दोस्तों, यह कृषि कैबिनेट अत्यंत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका गठन किया गया था 2011 में और इसमें मुख्यमंत्री अध्यक्षता करते हैं। इसके साथ साथ ही के पश्चात हम चर्चा करेंगे हमारे अगले कार्यक्रम जो कि है खेत तालाब योजना। तो खेत तालाब योजना का प्रारंभ 2006 में किया गया था। इसका जो प्रमुख उद्देश्य है वह है धरातलीय व भूमिगत जल की उपलब्धता बढ़ाकर कृषि का समग्र विकास करना और इसके जो हितग्राही हैं अर्थात जो लाभार्थी वर्ग हैं वह समस्त वर्ग के कृषक इसमें शामिल हो सकते हैं। तो खेत तालाब योजना का प्रारंभ 2006 में किया गया था। इसका उद्देश्य धरातलीय व भूमिगत जल की उपलब्धता बढ़ाकर कृषि का समग्र विकास करना। तो खेत तालाब योजना के माध्यम से हम खेत में ही एक तालाब का निर्माण कर लेते हैं, जिससे कि धरातलीय जल हमें उपलब्ध होता रहता है। साथ ही साथ भूमिगत जल का जो स्तर है उसमें वृद्धि की जाती है। तो खेत तालाब योजना इस प्रकार से लाभकारी होती है कृषकों के लिए। इसके पश्चात है मेरा खेत मेरी माटी योजना। तो इसका प्रारंभ किया गया था 2014 में। मनरेगा के माध्यम से लागू होने वाली इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो इस योजना का जो उद्देश्य है वह है खेती को लाभ का धंधा बनाना, निजी क्षेत्रों का समतलीकरण करना और खेतों में निर्माण कार्य करना। तो मेरा खेत मेरी माटी योजना का प्रारंभ किया गया था 2014 में। इसके माध्यम से मनरेगा के माध्यम से लागू होने वाली यह योजना जो है वह मनरेगा के माध्यम से लागू की जाती है। साथ ही साथ इसमें खेती को लाभ का धंधा बनाना इसका प्रमुख उद्देश्य रखा गया है और इसमें निजी खेतों का समतलीकरण किया जाता है, खेतों में निर्माण कार्य आदि किए जाते हैं। इसके पश्चात है किसान मित्र योजना। तो इस कार्यक्रम के तहत ग्रामीण स्तर पर कृषक एवं प्रसार तंत्र के बीच समन्वय स्थापित किया जाता है। किसान मित्र अपने ग्राम के लिए किसानों और विभाग के मध्य समन्वयक के रूप में सहयोग देते हैं। तो इस प्रकार से यह किसान मित्र योजना है जिसमें ग्रामीण स्तर पर कुछ लोग नियुक्त की जा, किए जाते हैं जो कि किसानों के लिए और विभागों के लिए समन्वयक के रूप का रूप के रूप में कार्य करते हैं और दोनों के लिए ही योजना से संबंधित जो भी जानकारियां हैं उनका आदान प्रदान करते हैं। इसके पश्चात है मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना। तो मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना का जो प्रारंभ है वह 2017 में किया गया था। इसका जो प्रमुख उद्देश्य है तो उन क्षेत्रों में बिजली पहुंचाना जहां बिजली की उपलब्धता नहीं है। तो मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना के माध्यम से सौर ऊर्जा के माध्यम से पंप की व्यवस्था सुनिश्चित की जाती है ताकि किसानों को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जा सके और किसानों को वित्तीय भार से बचाना आदि इसमें शामिल किया गया है। इसके पश्चात है थ्रस्ट। तो थ्रस्ट का मतलब होता है सूखा।
तो यह योजना जो है वह 1989 में लागू की गई थी। यह केंद्र सरकार द्वारा सूखे की स्थिति से अरहर, गेहूं, चावल खेती को शत प्रतिशत केंद्रीय सहायता दी जाएगी। तो सूखे की स्थिति से निपटने के लिए यह प्रोग्राम लागू किया गया है। इसके पश्चात है कुछ अन्य, तो कृषि अनुसंधान कार्यक्रम, पौध संरक्षण, बायोगैस संयंत्रों की स्थापना, भूमि संरक्षण, रासायनिक उर्वरकों का वितरण, विशेष खाद्यान्न उत्पादन कार्यक्रम, विपुल उत्पादन कार्यक्रम, राष्ट्रीय दलहन तिलहन कार्यक्रम। तो इस प्रकार से कुछ योजनाएं हैं। भावांतर भुगतान कार्यक्रम जो हाल ही में लागू की गई है वही भी एक कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण कार्यक्रम है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे जो नोट्स हैं उनमें किस प्रकार से संपूर्ण कंटेंट को कवर अप हम करते हैं। तो इस प्रकार से हमारा यह चैनल है और इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे नोट्स को परचेज़ करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं और हमारे नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।